Hello everyone, welcome to English Effort, an effort to learn English better. आज हम the peacock poem पढ़ेंगे जो कि लिखी है Sujata bhatt ने। Sujata bhatt का जन्म 1956 में हुआ। इनकी education United States of America में हुई। वर्तमान में इनकी एज 67 ईयर प्लस है और ये जर्मनी में रहते हैं। इनकी पोएम्स के कलेक्शन का नाम ब्रूनिजेम है, जिसे कॉमनवेल्थ पोइट्री प्राइज़ मिला। The peacock poem Bruniism collection से ली गई है। Monkey shadows and the sticking rose इनकी अदर पोएम्स हैं। इन्होंने गुजराती पोएम्स को भी इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। His loud sharp call seems to come from nowhere, then a flash of turquoise in the peepal tree, the slender neck arched away from you as he descends and as he darts away, a glimpse of the very end of his tail. Poetess कहती है कि उसको Peacock की तीखी और ज़ोर से आवाज़ सुनाई देती है, बट ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, किस डायरेक्शन से आ रही है, इसका उसे नहीं पता। आगे पोइट्रेस कहती है कि उसको टर्क्यूज़ की एक झलक दिखती है। Turquoise is a shade of blue, मतलब ब्लू कलर की तरह दिखता है। In the peepal tree, peepal tree पर, मतलब पोइट्रेस को पीपल के पेड़ पर Peacock की एक झलक दिखती है और Peacock को टर्क्यूज़ कलर का, मतलब एक तरह से ब्लू कलर का बताया हुआ है। और उस Peacock की नेक थोड़ी पतली और घुमावदार है। Peacock जो है वो पेड़ पर बैठा है और पोइट्रेस उसे थोड़ी दूर खड़ी होकर देख रही है, मतलब Peacock से थोड़ी दूर है। आगे पोइट्रेस कहती है कि जो Peacock है जब वह एक डाली से दूसरी डाली पर जाता है या टर्न करता है तो उसकी टेल दिखती है जो कि उसके पंखों में छिपी हुई होती है। टेल मतलब Peacock की पूंछ। I was told that you have to sit in the veranda and read a book, preferably one of your favorites, with great concentration. The moment you begin to live inside the book, a blue shadow will fall over you. इस स्टेंजा में पोइट्रेस बताती है कि मुझे कहा गया कि मैं बरामदे में बैठ जाऊं और एक किताब पढ़ूं जो कि मेरी फेवरेट बुक हो, और पूरा ध्यान लगाकर उसी बुक को पढ़ूं। और जब आप किसी बुक को इतने ध्यान से पढ़ते हैं तो आपको लगता है कि आप इस बुक में जी रहे हैं, you are living in a book.
और जब वे इतने ध्यान से बुक को पढ़ रही होती है कि अचानक एक ब्लू शेडो, एक नीली छाया पोइट्रेस को महसूस होती है कि उसके पास से निकली। The wind will change direction, the steady hum of bees in the bushes nearby will stop, the cat will awaken and stretch, something has broken your attention. जब Peacock अपने पंखों को फड़फड़ाता है तो इससे हवा का रुख बदल जाएगा, हवा की जो डायरेक्शन है वह बदल जाएगी। झाड़ियों के पास में जो मधुमक्खियां हैं वे एक बार के लिए रुक गई। एक बिल्ली जो सो रही थी वह अब जग गई और एक तरह से अंगड़ाई ले रही है। Something has broken your attention means peacock ने पोइट्रेस का ध्यान तोड़ दिया, हवा का रुख बदल दिया, Peacock के पंखों के आवाज़ में बीज की आवाज़ दब गई और जो बिल्ली सो रही थी वह भी अब जग गई। सभी का अटेंशन ब्रेक हो गया। And if you look up in time you might see the peacock turning away as he gathers his tail. जब Peacock अपने पंखों को फड़फड़ा रहा था और अगर हम उस टाइम Peacock को देख लेते तो हो सकता था कि हमें Peacock की टेल भी दिख जाती, क्योंकि Peacock की टेल उसके पंखों में छिपी होती है। To shut those dark glowing eyes, violet fringed with golden amber, it is the tail that has to blink for eyes that are always open. Peacock की आइज़ गोल्डन एम्बर की होती है, मतलब सुनहरी होती है, गहरी होती है, चमकदार होती है और इस आँख के पास वाइट एंड ब्लू कलर होता है। Peacock कभी आँखें नहीं झपकाता, हमेशा उसकी आँखें खुली रहती है। पर Peacock की जो पूंछ है, उसके जो पंख है, वह ओपन एंड क्लोज होते रहते हैं।